एक लड़का जो कोई भी सिरियस रिलेशन्शिप नहीं चाहा था, वो एक दिन एक लड़की से मिला, जो लड़की उसे जाने दिने के लिए रेड़ी नहीं थी, इनका वन नाइस टाइन यह एक अपसेशन के खेल में बदल चुका था हेलो फ्रेंट्स, आज मैं आपको बैड मैच, यह 2017 की एक थ्रिलर मिस्ट्री मुवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ, इसके एंडिंग के ट्विस्ट के लिए इस वीडियो को अंतक जरू देखेगा, अगर आपको यह वीडियो अच लगता है, तो प्लीज इसे लाइक और क बहुत ही अच्छा है, उस लटकी को जो ड्रिंक पसन आता है, उसे गेस करने की एक्टिंग करता है, इन दोनों में बहुत अच्छे से कन्वरसेशन होई, और रात में दोनों इंटिमेट हो जाते है, बीज रात में हैरिस उस लटकी के घर से उटकर जा रहा था, उस लटकी उनलाइन फ्रेंड जिसके साथ वो हमेशा वीडियो गेम्स खेलता है यह दोनों बहुत ही कॉंपिटिटिव है इन दोनों की कभी भी जमती नहीं पर फिर भी एक दूसरे से मैंस लगाते रहते हैं नेकसीन में हम हैरिस को इसके ऐफिस में देखते हैं एक बहुत इंपॉर्ड़न क्लायेंट था पर उसके अकाउंट के लिए वो और उसका फिर इन दोनों में कॉंपिटिशन था इन दोनों ने प्रेजेंट किया पर बॉस ने आकर ये प्रोजेक्ट हैरिस को दिया अब हैरिस को क्लाइन के लिए अच्छा सा प्रेजेंटेशन बनाना पड़ेगा हैरिस अपने एक ओल्ड फ्रेंड के साथ आज राध एक बार में आयो हुआ था उसके सामने वो डेटिंग एप में स्वाइब कर रहा था उसका फ्रेंड कैथा है तुम इतनी सब लड़कियों को स्वाइब राइट क्यों करते हो हरिस ने कहा कि बहुत सारी लड़किया होती है अगर मैंने 100 लटकियों को किया तो उसमें से 10 मुझे reply देगी और उसमें से एक लटकी के पास मेरा काम बनेगा उसके friend को इस सब बाते सही नहीं लगती वो एक long term relationship में था और जो उसके लिए बहुत ही perfect है वो चाहता था कि Harris की भी एक stable girlfriend हो पर Harris हमेशा कोई ना कोई reason से अपनी girlfriend को reject कर देता है वो आज रात भी एक लटकी के साथ intimate हो गया अगले दिन एब में उसे एक बहुत भी beautiful लटकी दीखती है जिसका नाम था Riley है Riley को एक game पसंद था जिसके बारे में Harris और भी चीज़े चान लेता है ये दोनों जब मिले तो Riley का भी drink उसने गेश किया वो इस बात से impressed हो कि Riley का जो favorite game है इसके बारे में वो बात करता है इसे एक connect हो पाये थे इसी बार में Riley के favorite band का भी song चल रहा था ये बात जब हो Harris को बता दिये तो Harris ने का कि ये तो हमारे clients है मैं हम दोनों को backstage लेकर जा सकता हो Riley इसके लिए बहुत ही excited थी अचानक से Riley को उपने phone पर notification आया उसका जो ex boyfriend था उसने उसकी बहुत ही पुरानी big like की है अब उसे jealous feel कराने के लिए वो Harris के साथ एक photo ले दिया उसे हो पसंद आया था तो रात में दोनों intimate हो गए आज भी बीच रात में उठकर Harris यहां से जा रहा था तो Riley कहती है तुम कहां जा रहे हो आज रात यही पर रुख जाओ Harris कहता है कि कल मुझे office जल्दी जाना है Riley कहती है तुम यहां से भी जा सकते हो Harris कहता है कि मुझे शौर वेगर लेना पड़ेगा Riley ने कहा कि तुम यहां भी ले सकते हो Harris अलग-अलग बहाने बना रहा था पर Riley उसे जाने देने के लिए ready नहीं थी पर वो finally यहां से चला गया उसे Riley बहुत एक clean की लगती है अगली दिन जब वो अपने client की presentation पर खाम कर रहा था तो Riley के उसे बहुत सारे messages आया है उसे call करने के भी कोशिश करती है पर वो किसी को भी pick up नहीं करता finally Riley ने अपनी एक picture उसे भेजी यह picture Harris को पसन आई और वो उसे अपने घर पर बुला लेता है यह दोनों फिर से intimate हो गए अगली दिन Harris बहुत ही लेट हुआ पर उसी दिन उसका presentation था उसने alarm तो लगाया था पर यह बजा ही नहीं यह सब बात जब वो realize करता है तो बहुत ही ज़्यादा disturb हो जाता है उसके friend का भी उसे call आ रहा था lion के साथ presentation already हो गया और उसके friend ने अपना presentation उसे दिखा दिया Riley भी उटकर यह सब चीज़े देखती है और उसने का इशायद मैंने नीन में तुमारा alarm बन कर दिया था Harris इस बात से बहुत ही गुस्सा हो जाता है Harris को जल्दी से घर से निकलना था पर Riley के उपर आने तक जरा wait था तो कहती है तुम चले जाओ और मैं बाद में चली जाओंगी मैं डोर को lock कर लूँगी वो भी उसकी बाद मान कर office आ गया उसके boss को सारी situation समझाता है पर उसके boss ने उसका job अब उसके friend को दे दिया था आज पूरे दिन Riley ने Harris को बहुत सारे message किये थे पर उसने किसी को भी reply नहीं किया जब वो घर पर पहुचता है तो Riley अल्रेडी घर परी थी उसे देखकर बहुत ही डर जाता है Riley ने उसे का मैंने तुमें contact करने की बहुत कोशिश की थी तुमने मुझे answer ही नहीं किया Riley के हाथ में जाको था तो Harris इसे डर जाता है उसे sorry कहता है उसने कहा इस छोटी सी बात से किसी को भी hurt होने की जरूरत नहीं है Riley realize करती है कि उसके हाथ में जाको है और वो हस देखती है उसने कहा कि मैं घर पर गई नहीं थी मैंने सोचा कि आज रात हम डिनर करेंगे Harris को एबात पसंद नहीं आई थी Riley को भी समर्ज गया वो भी upset हो गई और कहती है कि एक बहुती bad idea था Riley को बहुत बुरा लगा तो Harris कहता है कि आज रात मैंने डिनर कर लिया है इन फ्रेंड के साथ गेम्स खिल रहा था ये दोनों फिर से एक दूसरे को गालिया देते है गेम खेलते हुए भी Harris को Riley का कॉल आ रहा था जिससे उग्नोर कर देता है अगली दिन जब वो ओफिस में था तो Harris फिर से Riley को इग्नोर कर रहा था Harris के reception पर उसके लिए कॉल आया reception इस कहता है कि तुम्हारी मदर का कॉल है Harris ने जब यह उठाया तो रहा ली थी उससे कहती है कि आज रात उस बैंड का concern है अगर तुम साह हो तो हम वहाँ जा सकते है Harris कहता है कि तुम्हें मुझे एक दो दिन पहले बताना चाहिए था तो मैं कुछ कर सकता था Riley फिर उससे कहती है कि हम डिनर वगरा कर सकते है कुछ अलग कर सकते है पर Harris इसके लिए मानता नहीं उसने कहा कि आज रात में बिमार हो तुम्हारे साथ में डेट पर नहीं आ सकता रात में Harris अपने फ्रेंड के साथ बार में गया उसके फ्रेंड की गल्फरेंड भी उसके साथ थी उससे समझाने की कोशिश करती है तुम्हें एक स्टेवल गल्फरेंड चाहिए तुम इस तरीके से हर लड़की के साथ धोका नहीं कर सकते हैं ये सब बहुत ही गलत है हैरिस कहता है कि डेटिंग एप पर जो भी लड़का होती है वो अपनी लाइफ से बोर हो चुकी है मैं उनकी लाइफ में ज़रा एक्साइटमेंट लाता हू वो जो भी करता है उसमें उसे कुछ भी गलत नहीं लगता ये सब बात है पीछे खड़ी होकर रायली सुन रही थी वो इस वार बहुत ज़्यादा गुसा हो कि हैरिस की फ्रेंड की गल्फरेंड जब बार में आई कर उसे मारने की कोशिश कर रही थी पर ये सिर्फ एक सपना था अगली दिन हैरिस अपने फ्रेंड के साथ ट्रैकिंग पर गया जब वो वापस आया तो रायली के उसे बहुत सारे मिस्ट कॉस्ट थे है तो रायली ने कहा था कि मैं सुसाइट कर रही हूँ हैरिस के फ्रेंड ने उसे कहा कि जल्दी से जा और उसे बचा लो हैरिस कहता है कि ये सब सिर्फ उसकी ट्रीक है पर फ्रेंड कहता है कि अगर ये सच हो तो ये बहुत बड़ा ट्रबल होगा हैरिस भी डर गया और रायली को कॉल कर देता है उसने उसका address लिया उसके घर पर जब वो पहुझा तो राईली बेहोश होकर पड़ी हुई थी Harris उसके लिए बहुत डर जाता है राईली अचानक से हसने लगके वो गहती है क्या अब तुमें पता चला कि किसी को fool बनाना कैसा लगता है Harris घुसे में चला जाता है अगली दिन जब वो काम पर आया तो उसके बहुत उस पर बहुत जादा गुस्सा थी कल राद Harris ने कंपनी के ट्वीटर अकाउंट पर बहुत सारे मैसेज़ेज डाले थे जिसमें लिखा था कि मेरी बहुत ही घटिया है मैं जहाँ पर काम करता हूँ वो प्लीज भी बहुत घटिया है Harris इस बात को समझ नहीं बाता उसे लगता है कि इस सब रायली ने किया अपने बोस को सब कुस समझाने की कोशिश करता है पर बोस मानती ने उसने उसे फायर कर दिया Harris डिस्टब होकर रात में ड्रंक होकर शोग गया अगली दिन जब वो ठा तो उसके डोर पर पुलिस आये थे उनके बास उसका लैप्टॉप सर्च करने का सर्च वारंट था उसे बताए जाता है कि कल रात तुमने अपने लैप्टॉप से चोटे बच्चों के पॉन को डाउनलोड किया था Harris के खिलाब बहुत ही सिरियस चार्जेस लगे थे Harris अपने लायर से कहता है कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया था यह सब रायली कर रही है मुझसे अपसेस्ट है कल मेरे ट्विटर अकाउंट से भी उसने बहुत सारे ट्विट्स किये थे लायर कहता है कि ट्विटर के बाद अलग है जो कल रात हुआ इसके लिए तुम्हारे कॉम्पेटरों को किसी ने हैक किया था यह शायद तुम्हारे घर में कोई आ सकता है हैरिस पुरी दरीके से शुहर था कि इसके पीछे रायली ही है लायर कहता है कि अगर तुम्हें रायली पर केज डाली और अगर तुम्हें इसे प्रूव नहीं कर पाया तो तुम्हें पास साल जेल हो की इसका alternate option यह है कि अगर तुमने guilty plead कर दिया तो तुमें सिर्फ fine देनी पड़ेगी यह fine भी बहुत जादा थी पर फिर भी Harris को पे करना पड़ेगा अपने friend की हैल से Harris को बेल मिलके उसके साथ जो भी हुआ यह सब बाते हो अपने friend को समझाता है उसे लग रहा था कि राईली की पास जाकर उसे कुछना कुछ तो करना पड़ेगा उसके घर पर पहुँच गया कहता है मैं सिर्फ तुमसे sorry कहना चाहता हूँ मैंने तुमारे साथ जो भी किया यह बहुत ही घटिया थी मैं सब के साथ बहुत बुरा कर रहा था तुम मुझसे मिली तो तुमने मेरी आग खोल दी मैं अब फिर से वो आदमी नहीं बनना चाहता प्लीज मुझे माफ कर तो राईली ने भी उसे माफ कर दिया हैरिस का प्लान था कि अगर उसे सब को सच बताएगा तो राईली भी confess कर देगी राईली कहती है कि मैं भी sorry हूँ मुझे उसाइड का stunt नहीं पूल करना चाहिए था मैंने तुम्हें बहुत बुरी चीज़े के इन सारे चीज़ों के लिए sorry कहती है हैरिस कहता है क्या तुम और कुछ मुझे बताना चाहती हो राइली कहती कि मुझे समझ में नहीं आ रहा हैरीस ने कहा कि तुम्हारी वज़े से मेरा जौब क्या तुमने मेरी PC पर वो पॉन डाउनलोड किया इस वज़े से मुझे बहुत बड़ी फाइन लगई कि क्या तुम गनफेस नहीं करना चाहती उस पर बहुत गुसा हो गया था राइली कहती कि जल्दी सिहा से चले जाओ पर इस गुसे में राइली को मारने भी वाला था पर राइली जोर से चिल आए उसके रूम में डाए तो हैरीस यहा से चला जाता है इस इंसिडन्ट के बाद राइली ने उसके किलाव एक returning order डाल दिया था Harris का lawyer उसे call करता है और कहता है कि प्लीज इस तरीके से कोई भी चीज अब मत करो तुम्हें guilty plead करने के लिए सिर्फ दो दिने इस दो दिनों में कुछ भी मत करना Harris इस बात को मानने निवाला था Riley हमेशा अपनी सब photos उस Facebook पर डालती है इस वचे से Harris को अफवोक आए इसकी location उसे पता चल गई थी उसने एक अलग photo use का dating account बनाया Riley के जो भी interest है यही अपने बायों में लिखे थे उसके पास था दूस्से हो match हो जाता है आज राद एक बार में हो मिलने वाले थे इस बार में जाकर Riley के drink में वो नशे की गोलिया मिला देता है Riley जब बेहोश हुई तो अपने studio में उसे वो लेकर आया उसके हाथ बेर उसने बान दिये थे Riley बहुत डर गई थी खहती कि please मुझे जाने दो Harris ने कहा कि पहले तुमें सब कुछ चीज़े confess करने पड़ेगी पहले से हम किस तरीके से मिले थे किस तरीके से तुम मुझे स्टॉक कर रही थी मेरे ट्वीटर अकाउंट और मेरे PC पर के पॉन के बारे में सब कुछ तुमें confess करना पड़ेगा इस सब कुछ चीज़े तुम नहीं की थी पुलिस के पास जाकर तुम कहोगी कि ये सारी चीज़े तुम नहीं की थी राइली बहुत ज़्यादा डर गई थी तो इस बात के लिए उमान जाती है राइली कहती कि मैं तुम्हारे साथ पुलिस टेशन चलती हो मैं सारी बाते उन्हें बता दूँगी हैरिस ने कहा कि मेरे सामने स्मार्ट मत बनो तुम सारी चीज़ों को डिनाई कर दोगी वो कैमेरा निकाल कर उसका कनफेशन शूट करना चाहता था राइली ने कहा कि यहां मैं बंदी हुई हूँ मेरा चेहरा भी बहुत ही खराब है पुलीस को लगेगा कि तुमने मुझे जबर्दस दिलिया था मुझे वास्रूम लेकर चलो जहाँ पर मैं ज़रा रेडी हो जाओंगी हैरिस को भी बात सही लगी राइली ने हॉट वाटर चला दिया था और सिंग को बन कर दिया हैरिस का जब धैन नहीं था उसे वो जोर से मारती है और उस पानी में डुबा देती है इससे हरिस का फेस जल गया था हरिस जैसे ही बाहर आय तो राइली उसे जोर से दंड़ा मारती है वो भाग पाती इससे पहले हरिस ने उसका पेर पकड़ लिया वो उसे गला खोट कर मार रहा था राइली ने डारेक्लि उसकी आखी फोट डाली वो उसे दंडे से बहुत मार दिया वो बेहोश हो गया था जब राइली ने बाहर आने की कोशिश की तो इस टूडियो बन था वो पीछे मोड़ी तो हैरिस उसके बेट में चाकू मार देता है उसने राइली से कहा कि तुम्हें कनफेस कर देना चाहिए था राइली की यही पर डेथ हो जाती है हैरिस को तब ही अपने लॉयर का कॉल आता है लॉयर ने कहा कि तुम्हारे सब चार्जेस विड्रा हो चुके है तुम जिस लड़के से ऑनलाइन गेम खेलते थे वो तुम पर जारा गुसा हो गया था उसने तुम्हारा कॉम्पेटर हैक करकर सब चीज़े डाउनलोड की थी तुम्हारे ट्विटर अकाउंट भी उसने यूज किया था उस लड़के के मदर को जब पता चला तो उसने सब कुछ उससे कनफेस करवाय था हैरेस को सिर्फ गलत फ्यमी हुई थी कि रैली ने सब कुछ किया है जब वो फोन रखता है तो यहां का सिकुरिटी गार्ड उसे रैली के साथ देख लेता है उसने पुलीस को कॉल कर दिया और हैरेस को रैली के मर्डर के लिए आप सजा होगी यही बरे मुवी एंड हो जाती है अगर हम देखे इन लड़कियों के साथ जो भी करता था इस वज़ेस उसे गिल्टी लगता था वो हमेशा ड़ता था कि कभी ना कभी कोई लड़कियों से स्टॉक करेगी उससे बदला लेगी जब राइली उसे मिली तो राइली को पसंद आया था इस वज़ेसे इस रिलेशनशिप में एफ़र्ट डालना चाहती थी वो हमेशा उसे कॉल करती थी तो हैरीस को लगा कि उसे स्टॉक करेगी है उसके साथ जो भी हुआ इसके लिए राइली कोई दोशी मानता गया और इसी वज़े से उसका अपसेशन बढ़ता गया फाइनली उसने बहुती गलस टेप उठाया इस वज़े से अब उसे पुरी जिंदगी भुगतना पड़ेगा इसे के साथ आज का वीडियो हम खतम करते अगर आपका वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुविस लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल निटिविशन आइकों दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमोग के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया